नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ आप टमाटर का शोरबा कैसे बना सकते हैं। ये जो टमाटर का शोरबा होता है ना, इतना मज़ेदार लगता है ना, हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। इसे आप किसी भी टाइम पर ले सकते हैं और इतना टेस्टी जिसे बनाना तो आसान है ही है और खाने में मतलब पीने में ये बहुत ही मज़ेदार लगता है। चलिए बिल्कुल भी देर नहीं करते हैं, बनाना शुरू करते हैं। मैंने गैस को ऑन कर लिया है, प्रेशर कुकर रखेंगे और इसमें मैं डाल रही हूँ सिर्फ एक चम्मच जितना तेल। जैसे ही गर्म हो जाए तो एक चौथाई चम्मच जीरा, इसी के साथ ना चार से पाँच साबुत काली मिर्ची, दो से तीन लौंग, एक तेज पत्ता डाल देंगे, आधी चम्मच जितनी अदरक लहसुन की पेस्ट और इन सभी को हम एक मिनट के लिए भून लेंगे। ज़्यादा नहीं, बस एक मिनट काफ़ी है। उसके बाद अभी देखिए टमाटर का शोरबा है तो टमाटर तो पहले डालने हैं। यहाँ पर मैंने ले लिए हैं तकरीबन चार से पाँच टमाटर, जिसके मैंने अच्छे से वॉश करके इस तरह से लंबी स्लाइस में काट लिया। तो ये ऐड करेंगे, इसे एक मिनट के लिए भूनेंगे। फिर आधा कप धनिया के पत्ते डालेंगे, इसे भी मैंने अच्छे से साफ़ करके काट कर डाल दिया है। तो बस इसे भी हमें एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भूनना है। उसके बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। फिर भी नमक और मसाले आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स करते हुए फिर से हम एक मिनट के लिए भूनेंगे। और अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ पानी। तो तकरीबन इसके अंदर आपको दो ग्लास जितना पानी डालना है, यानी समझ लीजिए कि जो पानी है ना, मीडियम साइज़ के ग्लास से मैंने स्टील के ग्लास से डाला है। तो बस दो ग्लास पानी डाल देना है कुकर का ढक्कन देते हुए। इसे हमें तीन से चार विसल यानी कि तीन से चार सीटी आने तक पका लेना है। यहाँ पर ना तकरीबन चार से पाँच सीटी आ गई है तो हम ढक्कन को हटा लेंगे। पूरा प्रेशर ख़त्म हो जाए उसके बाद ही खोलना है आपको ढक्कन। और ये जो तेज पत्ता है ना, इसे हमें निकाल लेना है क्योंकि इसका पूरा अंदर तक स्वाद चला गया है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद यहाँ पर अब ब्लेंडर की मदद से इसे ब्लेंड कर लेना है। अब देखिए ये गर्म है तो हल्के छींटे भी उड़ेंगे तो आपको अपना भी ध्यान रखना है और इसे आपको अच्छे से ब्लेंड करना है, कोई भी चीज़ रहनी नहीं चाहिए। इसे अच्छे से आपको पीस लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से कर लिया है। अब ब्लेंडर को हटा लेंगे और ये जो शोरबा है इसे हमें छानना है। अब देखिए छानना इसीलिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमने अच्छे से ब्लेंड तो किया है पर फिर भी टमाटर के रेशे ना रह जाते हैं और शोरबा है ना वो बहुत ही क्रीमी टाइप लगता है और स्मूथ होता है। तो हमेशा आप इसे छान कर ही पकाएँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से छान लिया है और ना मैंने इसके अंदर देखिए एक कप जितना और पानी डाल दिया है, बस एक कप ही, ज़्यादा नहीं। और इसे अच्छे से छान लीजिए। उसके बाद ये छन्नी को हटा लेना और देख सकते हैं कुछ इस तरह से हो जाएगा।
उसके बाद ना मैंने यहाँ पर एक छोटी सी कटोरी ले ली है, इसमें मैं डाल रही हूँ सबसे पहले बेसन। तो एक चम्मच जितना बेसन है और इसके अंदर मैंने डाल दिया है आधा कप जितना पानी। पानी के अंदर बेसन को हमें अच्छे से मिला लेना है, कोई भी बेसन की गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। अच्छे से इसे मिक्स कर ले तो ये बेसन का गोल है पानी वाला। अब गैस को ऑन कर लिया है, ये शोरबा वाली कढ़ाई मैंने रख दी है जिसमें हमने शोरबा छाना था और इसे हमें पकाना है। तो एक मिनट के बाद ना, एक मिनट तक पकाइए, उसके बाद ये जो बेसन और पानी को मिक्स करके रखा था ना, ये गोल डाल देना है और लगातार चलाते हुए इसे आपको तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए पकाना है। तो ये इतना टेस्टी लगता है, चाहे आप इसे ऐसे ही पिए या फिर आप चाहें ना, काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन है, राइस के साथ भी काफ़ी बढ़िया लगता है। इसी के साथ ना मैंने थोड़ा सा बटर यानी कि मक्खन भी डाल दिया, आधी चम्मच जितना। इसे हमें अच्छे से पकाना है पाँच से छः मिनट तक, अच्छा सा उबाल आए, अच्छे से ये पके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैं मिलाती भी जा रही हूँ, बीच बीच में मिक्स भी करते जाना है। और यहाँ पर देखिए पाँच से छः मिनट हो गए हैं और ये टमाटर का शोरबा बनकर तैयार है। गर्मा गर्म बाउल में सर्व करें, ऊपर से थोड़ी सी फ्रेश क्रीम डालें, नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। थोड़े से धनिया के पत्ते लीजिए, तैयार है बढ़िया सा, बहुत ही टेस्टी सा, साथ ही साथ हेल्दी ये टमाटर का शोरबा। तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिए घर पर, बहुत ही मज़ेदार लगता है और सर्दियों में तो ख़ास करके पीने में मज़ा आएगा। अगर आपको सूप ये सब ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है ना कॉर्नफ्लोर वाले, तो आप ये ट्राई कीजिए और कमेंट सेक्शन में बताएं कैसी लगी रेसिपी। और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.